दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube channel Target Board में। आज के इस वीडियो में हम लोग मैथ के मॉडल सेट नंबर एक को देखेंगे, जिसमें आपको मैथ से संबंधित 40 वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग बहुत ही सोच समझकर एक एक क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा और जो क्वेश्चन आपको नहीं आएगा उन सारे क्वेश्चन का जवाब हम भी आपको एक एक करके देते चलेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको बारी बारी से एक एक क्वेश्चन का आंसर बताते हैं। तो ध्यान रखिएगा, यह जो मॉडल सेट वाला वीडियो है वह डेली शाम में साढ़े छः बजे आता है। तो आप लोग प्रतिदिन शाम में साढ़े छः बजे हमारे साथ इसी चैनल पर जुड़ जाइएगा और आप लोग मॉडल सेट के लाइव प्रैक्टिस में हिस्सा जरूर लीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो देखिए, सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा तो थीटा का मान क्या होगा। ठीक है, यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा तो थीटा का मान क्या होगा। ऑप्शन ए है जीरो डिग्री, बी है तीस डिग्री, सी है साठ डिग्री और डी है पैंतालीस डिग्री। तो पहला का सही आंसर होगा यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा तो थीटा का मान होगा पैंतालीस डिग्री, इसलिए पहला का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है। ठीक है, एक वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो इसकी परिधि क्या होगा। ठीक है, एक वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर दिया हुआ है तो इसकी परिधि कितनी होगी। ऑप्शन ए है बाईस सेंटीमीटर, बी है अठासी सेंटीमीटर, सी है पचपन सेंटीमीटर और डी है चौवालीस सेंटीमीटर। तो दूसरा का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दूसरा का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि यदि वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो उसकी परिधि चौवालीस सेंटीमीटर हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। बिंदुओं माइनस पाँच और सात और माइनस एक और तीन के बीच की दूरी क्या होगा। ठीक है, बिंदु माइनस पाँच और सात है और माइनस एक और तीन है तो दोनों के बीच की दूरी क्या होगा। ऑप्शन ए है टू रूट टू, बी है थ्री रूट टू, सी है फोर रूट टू और डी है फाइव रूट टू। तो बताइए तीसरा का सही आंसर कौन सा हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर तीन का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बिंदु माइनस पाँच और सात और माइनस एक और तीन के बीच की दूरी चार रूट टू होगा, चार रूट दो होगा, यानी कि फोर रूट टू होगा। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। यदि द्विघात समीकरण b x square plus a x plus c बराबर जीरो के मूल समान है तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ठीक है, यदि द्विघात समीकरण b x square plus a x plus c बराबर जीरो है तो जीरो के मूल समान है तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ए नंबर है b square minus four a c बराबर जीरो, बी है a square minus four a c बराबर जीरो, सी है c square minus four a b बराबर जीरो और डी है a square minus four b c बराबर जीरो। तो चौथा का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो चार का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि द्विघात समीकरण b x square plus a x plus c बराबर जीरो के मूल समान है a square minus four b c बराबर जीरो, इसलिए चार का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बिंदु दो और तीन की दूरी मूल बिंदु से क्या होगी? ठीक है, बिंदु दो तीन की दूरी मूल बिंदु से होगी। ऑप्शन ए है दो रूट तीन, बी है पाँच, सी है रूट तेरह और डी है रूट सात। तो पांचवा का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो पाँच का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि बिंदु दो तीन की दूरी मूल बिंदु से रूट तेरह होगी। तो पाँच का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? यह जो दशमलव प्रसार वाला क्वेश्चन है, इसे एक या दो क्वेश्चन हर हाल में आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है, इसलिए आप इस चैप्टर को और इस टॉपिक को थोड़े ध्यान से समझ लीजिएगा। चलिए निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? ऑप्शन ए है तीन बटे आठ, बी है दो बटे पंद्रह, सी है उनतीस बटा तीन सौ तैंतालीस और डी है सत्रह बटा पंद्रह सौ छत्तीस। तो छठा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर छः का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि तीन बटे आठ का दशमलव प्रसार शांत है, इसलिए छः का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बिंदुओं माइनस दो और तीन और चार और एक को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक है। ठीक है, सातवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदुओं माइनस दो तीन और चार एक को मिलाने वाले जो रेखाखंड है उसके मध्य बिंदु का नियामक कितना है? ऑप्शन ए है एक दो, बी है माइनस एक और दो, सी है एक और माइनस दो और डी है दो और दो। तो सातवां का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सात का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि बिंदुओं माइनस दो तीन और चार एक को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक एक और दो है। तो सात का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एक लंब वृत्तीय बेलन जिसकी त्रिज्या आर और ऊंचाई एच है, ठीक है, रेडियस आर दिया हुआ है और हाइट एच दिया हुआ है, तो उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? ठीक है, उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा? ऑप्शन ए है पाई एल, बी है टू पाई आर एच, सी है पाई आर एल एच और डी है टू पाई आर एल एच। तो बताइए आठवां का सही आंसर इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो आठ का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा टू पाई आर एच। यदि एक लंबवृत्तीय बेलन जिसकी त्रिज्या आर है और ऊंचाई एच है तो उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर एच हो जाएगा, इसलिए आठ का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कह रहा है कि सेक साठ डिग्री का मान क्या होता है। हम मैथ के पीछे वाला भी जो ऑब्जेक्टिव वीडियो था उसमें भी बताए थे कि आपको इन सभी का मान याद कर लेना चाहिए, सैन से लेकर के कॉसेक तक जितने भी मान होते हैं, वैल्यू होते हैं, सारे वैल्यू आपको याद कर लेने चाहिए क्योंकि यह सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। फिलहाल यहाँ पर पूछ रहा है कि सेक साठ डिग्री का मान क्या होता है। ऑप्शन ए है एक, बी है रूट टू, सी है दो और डी है अनंत। तो बताइए नौमा का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो नौमा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि सेक साठ डिग्री का मान दो होता है। आप लोग ध्यान रखिएगा, सेक साठ डिग्री का मान कितना होता है? दो होता है। अब दसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सर्वांतर जिसको डी बोला जाता है, सर्वांतर डी हो सकता है। ठीक है, सर्वांतर डी हो सकता है, क्या हो सकता है? धनात्मक हो सकता है, ऋणात्मक हो सकता है कि शून्य हो सकता है कि इनमें से सभी। तो दस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो सर्वांतर है वह धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है, इसलिए इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, इनमें से सभी। तो दस नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। पाँच प्लस तीन रूट दो है, ठीक है, पाँच प्लस तीन रूट दो, five plus three root two क्या है? एक परिमेय संख्या है कि एक अपरिमेय संख्या है कि एक पूर्णांक संख्या है कि इनमें से कोई नहीं। तो ग्यारह का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ग्यारह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि पाँच प्लस तीन रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, तो इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा, ग्यारह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य है। ठीक है, निम्नलिखित में से वह कौन सी संख्या है जो अभाज्य है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन ए है अट्ठाईस, बी है उनहत्तर, सी है इकहत्तर और डी है तिरसठ। तो बताइए बारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर बारह का सी ऑप्शन सही होगा कि इनमें से इकहत्तर है जो अभाज्य संख्या है। ठीक है, इकहत्तर अभाज्य संख्या है। अब अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है। यहाँ पर पूछ रहा है कि अपरिमेय नहीं है। ऑप्शन ए है रूट सेवन, बी है रूट थर्टीन, सी है रूट ट्वेंटी फाइव और डी है रूट थर्टी वन। तो बताइए तेरह का कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि इनमें से अपरिमेय कौन नहीं है। देखिए रूट सेवन भी अपरिमेय है, बी रूट तेरह भी अपरिमेय है, लेकिन जो सी नंबर है रूट पच्चीस, यह अपरिमेय नहीं है, इसलिए तेरह नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा सी ऑप्शन रूट पच्चीस सही होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार शांत है? इनमें से किसका दशमलव प्रसार शांत है? ऑप्शन ए है दो बटा पंद्रह, बी है ग्यारह बटा एक सौ साठ, सी है सत्रह बटा साठ और डी है छः बटा पैंतीस। तो बताइए चौदह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो चौदह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ग्यारह बटा एक सौ साठ, क्योंकि ग्यारह बटा एक सौ साठ का दशमलव प्रसार शांत है, इसलिए चौदह का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। दो लगातार सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक है। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आपके परीक्षा में पूछा जाए, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो बताइए दो लगातार सम संख्याओं का महत्तम समापवर्त क्या होगा, एचसीएफ जिसको बोला जाता है। तो बताइए दो लगातार सम संख्याओं का महत्तम समापवर्त यानी कि एचसीएफ क्या होगा? ऑप्शन ए है जीरो, बी है एक, सी है दो और डी है चार। तो बताइए पंद्रह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सी ऑप्शन सही होगा कि दो लगातार सम संख्याओं का एचसीएफ कितना आएगा, तो दो आएगा, इसलिए पंद्रह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर है, यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात बहुपद x square plus x minus दो के शून्यक हो, ठीक है, अल्फा और बीटा एक द्विघात बहुपद है जो कि x square plus x minus दो के शून्यक है, तो एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान क्या होगा? ठीक है, एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है एक बटा दो, बी है माइनस एक बटा रूट दो, सी है एक और डी है दो। तो सोलह का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो सोलह का सही ऑप्शन ए नंबर होगा कि यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद x square plus x minus दो के शून्यक है तो एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान एक बटा दो हो जाएगा, इसलिए सोलह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद ए एन प्लस बी है तो इसका पदांतर क्या होगा? ठीक है, यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद ए एन प्लस बी है तो इसका पदांतर होगा। ऑप्शन ए है बी, बी ऑप्शन है ए, सी है एन और डी है माइनस ए। तो सत्रह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो सत्रह का यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ए। यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद ए एन प्लस बी है तो उसका पदांतर ए हो जाएगा, इसलिए सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तो अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु P छः कॉमा माइनस पाँच का भुज है। ठीक है, बिंदु P छः और माइनस पाँच का भुज इनमें से कौन सा है? ऑप्शन ए है छः, बी है माइनस पाँच, सी है माइनस छः और डी है पाँच। तो अठारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो अठारह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा कि पी छः कॉमा माइनस पाँच का भुज होगा छः, इसलिए अठारह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बिंदु दो तीन स्थित है, ठीक है, बिंदु दो और तीन स्थित है, कहाँ स्थित है? प्रथम पाद में कि द्वितीय पाद में, कि सी नंबर ऑप्शन है तृतीय पाद में, कि डी है चतुर्थ पाद में। तो बताइए उन्नीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो यहाँ पर उन्नीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि बिंदु दो और तीन प्रथम पाद में स्थित है, उन्नीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि x बराबर a y बराबर b तो समीकरण x माइनस वाई बराबर दो है, ठीक है। यदि x बराबर a और y बराबर b समीकरण x माइनस वाई बराबर दो है और x प्लस वाई बराबर चार के हल हो तो a और b के मान क्रमशः क्या होंगे, ठीक है। यहाँ पर x बराबर a और y बराबर b दिया हुआ है और समीकरण है कि x माइनस वाई बराबर दो और x प्लस वाई बराबर चार, ये दोनों को यदि हल किया जाए तो a और b का मान क्या आएगा? तो a और b का मान c नंबर हो जाएगा कि तीन और एक आएगा, ठीक है। तो बीस का c नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे इक्कीस, समीकरण x square plus two x plus चार बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति है, ठीक है। समीकरण यहाँ पर दिया हुआ है x square plus two x plus चार बराबर जीरो, इसके मूलों की प्रकृति क्या है? ऑप्शन ए है कि वास्तविक और समान है, कि वास्तविक और असमान है, कि अवास्तविक है, कि इनमें से कोई नहीं। तो इक्कीस का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही होगा कि x square plus two x बराबर चार बराबर यदि जीरो है तो जो मूलों की प्रकृति होगी वह अवास्तविक होगा, इसलिए इक्कीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बाईस नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे तो बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदुओं चार कॉमा माइनस एक, ठीक है, चार और माइनस एक और इधर दिया हुआ है दो और तीन, तो यह दोनों के बीच की दूरी कितना होगा, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन ऊपर में भी हम दो तीन क्वेश्चन देख चुके हैं, आपको हम बताए भी कि इस प्रकार का क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है एग्जाम के व्यू से, इसलिए बताइए बाईस का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिंदुओं चार कॉमा माइनस एक और दो और तीन के बीच की दूरी क्या होगी? ऑप्शन ए है तीन रूट तीन इकाई, बी है रूट पाँच इकाई, सी है तीन रूट पाँच इकाई और डी है दो रूट पाँच इकाई। तो बाईस का सही आंसर इसमें से क्या होगा? तो इसका सही आंसर डी नंबर हो जाएगा कि चार माइनस एक और दो और तीन के बीच की दूरी दो रूट पाँच इकाई होगा। तो बाईस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
बिंदुओं चार और दस और दो कौमा दो, ठीक है, चार कौमा दस और दो कौमा दो को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु जीरो और दो की दूरी है। देखिए बीच वाली जो रेखाखंड होती है जिसका मध्य बिंदु वाला क्वेश्चन हम ऊपर में भी देख चुके हैं एक। तो बताइए बिंदुओं चार दस और दो दो को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु जीरो और दो की दूरी होगी। ऑप्शन ए है छः इकाई, बी है चार इकाई, सी है पाँच इकाई और डी है बारह इकाई। तो बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा पाँच इकाई। ठीक है, बिंदु चार दस और दो दो को मिलाने वाली जो रेखाखंड है उसके मध्य बिंदु जीरो और दो की दूरी पाँच इकाई हो जाएगा, इसलिए इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। यदि ट्रायंगल एबीसी के शीर्षों के निर्देशांक ए दो चार, बी है जीरो कॉमा छः और सी है चार कॉमा माइनस एक, तो यहाँ पर पूछ रहा है त्रिभुज के केंद्रक के निर्देशांक क्या होंगे। ठीक है, यदि ट्रायंगल एबीसी के शीर्षों के निर्देशांक आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ए दिया हुआ है दो कॉमा चार, बी जीरो कॉमा छः और सी चार कॉमा माइनस एक, तो पूछ रहा है त्रिभुज के केंद्रक के निर्देशांक होंगे। ऑप्शन ए है तीन कॉमा दो, बी है दो कॉमा तीन, सी है तीन कॉमा पाँच और डी है दो कॉमा माइनस तीन। तो बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा दो कॉमा तीन, इसलिए चौबीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे पच्चीस। यदि बिंदु एक कॉमा दो, जीरो कॉमा जीरो और ए कॉमा बी संरेख हो, ठीक है, यदि बिंदु एक दो जीरो जीरो और ए बी संरेख हो तो क्या इसमें से होगा ऑप्शन? ए बराबर बी हो जाएगा कि ए बराबर टू बी हो जाएगा कि टू ए बराबर बी हो जाएगा कि ए प्लस बी बराबर जीरो हो जाएगा। तो पच्चीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ए बराबर टू बी। ठीक है, यदि बिंदु एक दो जीरो जीरो और ए बी संरेख हो तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ए बराबर टू बी। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान होता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान होता है, यह किसका कथन है? ठीक है, दो समान कोणिक ट्रायंगल है जिसमें संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान होता है, तो यह किसका कथन है? आर्यभट्ट का, कि यूक्लिड का, कि थेल्स का, कि डी है इनमें से कोई नहीं। तो 26 का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, यह थेल्स का कथन है, इसलिए 26 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी त्रिभुज के दो भुजाओं के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर हो तो तीसरी भुजा के सम्मुख कोण का मान होता है। ऑप्शन ए है 60 डिग्री, बी है 45 डिग्री, सी है 90 डिग्री और डी है 30 डिग्री। तो बताइए 27 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो 27 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा 90 डिग्री। अब चलिए अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि कोई भी ट्रायंगल है एबीसी जो कि समांतर है ट्रायंगल डीईएफ के, जिसमें बीसी बराबर तीन सेंटीमीटर है, ईएफ बराबर चार सेंटीमीटर है। यदि ट्रायंगल एबीसी का क्षेत्रफल चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर हो तो ट्रायंगल डीईएफ का क्षेत्रफल क्या होगा? तो यहाँ पर 28 का सही आंसर हो जाएगा छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो 28 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन है, वृत्त के अंदर एक दिए हुए बिंदु से वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है? वृत्त के अंदर एक दिए गए बिंदु से वृत्त पर कितनी रेखाएं खींची जा सकती है? तो इसका आंसर होगा एक भी रेखा नहीं, यानी कि जीरो। वृत्त के अंदर दिए हुए बिंदु से वृत्त पर एक भी रेखा नहीं खींचा जा सकता है। यदि वृत्त के बाहर बिंदु रहेगा तो रेखा खींचा जा सकता है, लेकिन वृत्त के अंदर से कोई भी रेखा नहीं खींचा जा सकता है। इसलिए उनतीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा जीरो। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है, यदि ट्रायंगल एबीसी तथा ट्रायंगल डीईएफ में, ठीक है, यदि ट्रायंगल एबीसी और ट्रायंगल डीईएफ में एबी बराबर डीई बराबर बीसी बराबर ईएफ हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होंगे। जब ऑप्शन ए है कोण ए बराबर कोण एफ, बी है कोण ए बराबर कोण डी, सी है कोण बी बराबर कोण डी और डी है कोण बी बराबर कोण ई। तो बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, कोण बी बराबर कोण ई। यदि ट्रायंगल एबीसी और डीईएफ में ए बी बराबर डी ई बराबर बी सी बराबर ई एफ है तो दोनों त्रिभुज समरूप होगा जब कोण बी और कोण ई आपस में बराबर होगा, इसलिए डी नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तो इकतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि समद्विबाहु समकोण त्रिभुज एबीसी जहां कोण सी समकोण है तो ए बी स्क्वायर बराबर क्या होगा? तो ए बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा टू ए सी स्क्वायर, इसलिए इकतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी बाह्य बिंदु P से एक वृत्त जिसका केंद्र जीरो है और उस पर खींची गई दो स्पर्श रेखाओं पी ए एवं पी बी के बीच का कोण 80 डिग्री है, तो पूछ रहा है कि कोण पी ओ ए का मान क्या होगा। ठीक है, क्वेश्चन को पहले आप लोग ध्यान से समझिएगा। एक वृत्त जिसका सेंटर कितना दिया हुआ है, ओ है, उस पर खींची गई दो स्पर्श रेखाएं पी ए और पी बी के बीच का कोण 80 डिग्री है, तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कोण पी ओ ए का मान क्या होगा। तो 32 का सही आंसर हो जाएगा ए नंबर 50 डिग्री। ठीक है, 50 डिग्री होगा। कोण पी ओ ए का मान क्या हो जाएगा, 50 डिग्री।
चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि ट्रायंगल एबीसी की भुजाओं एबी और एसी पर दो बिंदु डी तथा ई इस प्रकार है कि डीई पैरेलल बीसी है, ठीक है, डीई पैरेलल बीसी है और एडी अनुपात डीबी बराबर तीन अनुपात एक दिया हुआ है। तो कह रहा है कि यदि एई बराबर छः दशमलव छः सेंटीमीटर है तो एसी का मान क्या हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रायंगल है एबीसी जिसकी भुजाएं एबी और एसी पर दो बिंदु डी तथा ई इस प्रकार है कि डीई पैरेलल बीसी है और एडी अनुपात डीबी बराबर तीन अनुपात एक दिया हुआ है। यदि एई बराबर छः दशमलव छः सेंटीमीटर है तो एसी का मान क्या होगा। ऑप्शन ए है आठ दशमलव आठ सेंटीमीटर, बी है आठ सेंटीमीटर, सी है सात दशमलव चार सेंटीमीटर और डी है सात दशमलव दो सेंटीमीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आठ दशमलव आठ सेंटीमीटर। तो एसी का मान कितना हो जाएगा, आठ दशमलव आठ सेंटीमीटर। चलिए चौंतीस नंबर देखेंगे, समांतर श्रेणी आठ कौमा दस कौमा बारह, यहाँ पर खाली स्थान है और पूछ रहा है कि दसवां पद कौन सा होगा। यहाँ पर तीन दिया हुआ है, आठ, दस और बारह, और यहाँ पर दसवां पद क्या भराएगा जो आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर बी हो जाएगा, दसवां पद छब्बीस भराएगा। ठीक है, तो चौंतीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि समीकरण एक्स स्क्वायर प्लस दो के एक्स प्लस चार बराबर जीरो का एक मूल दो है तो उसके के का मान क्या होगा। तो पैंतीस का सही आंसर बी नंबर हो जाएगा माइनस दो। के का मान क्या होगा, माइनस दो होगा। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि समांतर श्रेणी इक्कीस, अठारह और पंद्रह, तो इसका पूछ रहा है कि कौन सा पद शून्य होगा। इसका केमा जो पद होगा वह शून्य होगा। जिस प्रकार से आपको हम ऊपर में बताए थे कि दसवां पद यहाँ पर क्या भराएगा, देखिए यहाँ पर हम आपको बताए थे कि आठ, दस और बारह दिया हुआ है और पूछा जा रहा था कि यहाँ पर दसवां पद क्या भराएगा। उसी प्रकार से यहाँ पर पूछा जा रहा है कि समांतर श्रेणी दिया हुआ है इक्कीस, अठारह और पंद्रह और पूछ रहा है कि इसका कौन सा पद शून्य होगा। तो इसका छत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो आठवां पद होगा वो वह शून्य होगा, इसलिए छत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि समीकरण दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस बारह बराबर जीरो है। ठीक है, two x square plus five x minus बारह बराबर जीरो का एक मूल निम्न में से कौन सा होगा। पूछ रहा है कि इसका एक मूल इस चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, माइनस चार होगा। समीकरण दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस बारह बराबर जीरो का एक मूल माइनस चार होगा। चलिए अब अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। यदि किसी बहुपद पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस पाँच के शून्यक अल्फा और बीटा हो, ठीक है, पी एक्स बराबर क्या दिया हुआ है, एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस पाँच के शून्यक जो है वह अल्फा और बीटा है, तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या हो जाएगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है जिसमें दिया हुआ है कि एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस पाँच के शून्यक अल्फा और बीटा है, तो अल्फा और बीटा का मान क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर दो हो जाएगा। अड़तीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन है कि साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर क्या होता है, या फॉर्मूला है एक प्रकार का, तो बताइए साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर क्या होता है। ऑप्शन ए है कॉस ए, बी है टेन ए, सी है सेक ए और डी है कॉसेक ए। तो बताइए उनचालीस का सही आंसर कौन सा हो जाएगा, तो उनचालीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा कि साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर कॉस ए होता है, इसलिए उनचालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। उसी प्रकार से चालीस नंबर क्वेश्चन भी पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सेक ए के बराबर है, मतलब सेक ए के बराबर इसमें से कौन सा है, एक बटा कॉस ए कि एक बटा कॉसेक ए कि एक बटा साइन ए कि एक बटा कॉट ए। तो बताइए चालीस का सही आंसर इनमें से कौन सा हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर चालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि सेक ए का मान होता है एक बटा कॉस ए। ठीक है, तो चालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो चलिए यही कुल चालीस क्वेश्चन आपको इस प्रैक्टिस सेट में देखना था, जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था, इसलिए आप लोग एक एक क्वेश्चन को ध्यान से याद कर लीजिएगा और समझ लीजिएगा। चलिए इसी के साथ हम आज का यह वीडियो समाप्त करते हैं। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।